ओम दुंग दुर्गाय नमः। जय माता रानी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, नवरात्रि में अष्टमी और नवमी की तिथि बहुत महत्वपूर्ण होती है। अगर आप पूरे नवरात्रि में कोई भी व्रत नहीं कर पाए हैं, कोई पूजा पाठ विशेष रूप से नहीं कर पाए हैं, तो अगर आप मात्र अष्टमी और नवमी तिथि के दिन Maa Durga की विशेष रूप से पूजा पाठ करके उनकी आराधना करते हैं तो निश्चित ही मात्र एक दिन में, मतलब अष्टमी तिथि के दिन या फिर नवमी तिथि के दिन पूजा करने से ही संपूर्ण नवरात्रि का फल आपको प्राप्त हो जाता है। इसलिए अष्टमी और नवमी की तिथि बहुत महत्वपूर्ण होती है। तो आज की वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ कि Gupt Navratri में अष्टमी और नवमी तिथि कब है और इस दिन किस प्रकार से आपको Maa Durga की पूजा आराधना करनी चाहिए, किन मंत्रों का जप करना चाहिए और कौन सा उपाय करना चाहिए। तो आज की वीडियो में एक बहुत अचूक उपाय भी शेयर करने वाली हूँ, जो अगर आप अष्टमी तिथि के दिन करते हैं या फिर नवमी तिथि के दिन करते हैं या फिर अष्टमी और नवमी दोनों दिन कर लेते हैं तो आपके मन की कोई भी कामना हो, चाहे धन प्राप्ति की हो, संतान प्राप्ति की हो, विवाह की हो या मन चाहे जीवन साथी की कामना हो, दाम्पत्य जीवन को सुखमय बनाना चाहते हो या फिर कर्ज से मुक्ति चाहते हैं, नौकरी में, व्यापार में, शिक्षा में तरक्की पाना चाहते हैं, तो इस एक उपाय को करने से निश्चित ही आपकी कामना पूर्ण होगी। और इसके साथ ही अष्टमी और नवमी के दिन कन्या पूजन करें या ना करें, अगर करना चाहते हैं कन्या पूजन तो किस प्रकार से करें, और अगर आपने नवरात्रि का व्रत किया है तो आपको व्रत का पारणा कब करना है, संपूर्ण जानकारी Gupt Navratri से संबंधित आपको आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ। इसलिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और अच्छी लगे वीडियो तो लाइक भी ज़रूर कीजिए, क्योंकि आपके लाइक्स, आपके कमेंट्स मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, क्योंकि यही एकमात्र जरिया है जिनसे मुझे पता चलता है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगती है और आपके लिए ये वीडियो उपयोगी है। तो अच्छी लगती है वीडियो तो लाइक तो ज़रूर ही किया करें। इसके साथ ही कमेंट बॉक्स में माता रानी के नाम का जयकारा भी ज़रूर लगाएं, इससे आपको सकारात्मक ऊर्जा की प्राप्ति होती है। और अगर आपका कोई भी सुझाव हो, कोई भी प्रश्न हो या कोई भी विशेष वीडियो देखना चाहते हैं तो उसके लिए भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो भी नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। तो सबसे पहले जानते हैं कि अष्टमी और नवमी कब है। देखिए, Gupt Navratri की अष्टमी तिथि प्रारंभ हो रही है 25 जून को देर रात्रि बारह बजकर पच्चीस मिनट पर और अष्टमी तिथि समाप्त होगी 27 जून को देर रात्रि दो बजकर चार मिनट पर। तो ऐसे में सूर्योदय कालीन तिथि के अनुसार अष्टमी तिथि 26 जून को यानी कि सोमवार को मनाई जाएगी। तो जो भक्त मासिक दुर्गाष्टमी का व्रत धारण करते हैं या फिर अब शुरू करना चाहते हैं वो 26 जून को यानी कि सोमवार के दिन मासिक दुर्गाष्टमी का व्रत धारण करेंगे।
और अब बात करते हैं नौमी तिथि के बारे में। तो देखिए, 26 जून को अष्टमी तिथि है, 27 जून को नौमी तिथि मनाई जाएगी, मतलब नवरात्रि का समापन का दिन होगा। तो नौमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी 27 जून को देर रात्रि दो बजकर पाँच मिनट पर और समाप्त होगी 28 जून को देर रात्रि तीन बजकर पाँच मिनट पर। तो सूर्योदयकालीन तिथि के अनुसार नौमी तिथि 27 जून 2023 को यानी कि मंगलवार को मनाई जाएगी। तो अब देखिए, जो भक्त मंत्रों का जप कर रहे हैं, मतलब अगर आपने किसी भी मंत्र का संकल्प लिया है तो पूरे नौमी तिथि तक आप मंत्र जप करेंगे। मंत्रों की संख्या पूर्ण करने के बाद ही आप हवन करेंगे, मतलब नौमी तिथि को आप हवन कर सकते हैं, चाहे तो दशमी तिथि के दिन भी हवन कर सकते हैं। और अगर आपके जप की संख्या अष्टमी तिथि को पूर्ण हो जाती है तो अष्टमी तिथि के दिन भी हवन कर सकते हैं। और हाँ, कई भक्तों के प्रश्न आए हैं कि दशांश हवन क्या होता है। तो देखिए, जितनी संख्या में आपने मंत्र जप किया है उसके दसवें हिस्से मंत्र से आप आहुति देते हैं, मतलब हवन करते हैं। मतलब देखिए, ऐसे समझिए, अगर आप एक माला मंत्र का जप करते हैं, मतलब 108 मंत्र का जप कर रहे हैं, तो आप 11 बार आहुति देंगे उसी मंत्र के द्वारा, तो आपका दशांश हवन माना जाएगा। अब मान लीजिए कि आप दशांश हवन नहीं कर पाते हैं, मतलब अगर आपने मंत्र जप बहुत अधिक संख्या में किया है और स्वयं से आप दशांश हवन नहीं कर पाते हैं, तो नवरात्रि के नौवें दिन जब आप अपना मंत्र संपूर्ण करते हैं तो उतनी ही संख्या में आप मंत्र जप कर सकते हैं और 11 बार, 21 बार या 108 बार आहुति दे देंगे तब भी आपका काम चल जाएगा। लेकिन ये आवश्यक नियम है, मतलब दशांश हवन या दशांश की संख्या में मंत्रों का जप अधिक संख्या में कर देना। तो आप कर लीजिएगा, जितना भी आपने मंत्र जप किया है उसके हिसाब से या तो हवन कर लीजिए या फिर मंत्र संख्या बढ़ा दीजिए। और अब जैसे कि कुछ भक्तों के प्रश्न आए हैं कि कन्या पूजन Gupt Navratri में क्या हम कर सकते हैं और अगर करते हैं तो किस प्रकार से करें। देखिए, कन्या पूजन आप कर सकते हैं, मतलब देखिए, कन्या पूजन करने में कोई परेशानी नहीं है, क्योंकि कन्या पूजन किए बिना तो व्रत को संपूर्ण ही नहीं माना जाता है नवरात्रि के। तो ऐसे में कन्या पूजन आप कर सकते हैं। मतलब Gupt Navratri का जो सीधा सा मतलब मैंने आपको बताया था कि आप अपने मंत्र किसी को नहीं बताते हैं, जो आप मंत्र जप करते हैं या जो मनोकामना आपकी होती है वो आप किसी से नहीं कहते हैं। बाकी ऐसा नहीं है कि आप कन्या पूजन नहीं कर सकते हैं या फिर कोई विशेष कार्य नहीं कर सकते हैं। लेकिन मान लीजिए कि आप कन्या पूजन नहीं करना चाहते हैं, अपनी Gupt Navratri को बिल्कुल गुप्त ही रखना चाहते हैं, तो ऐसे में क्या करेंगे? तब ऐसे में कन्याओं के निमित्त आप कुछ धन का दान कर सकते हैं। मतलब किसी भी देवी मंदिर में अगर आप कुछ धन का दान कर देते हैं, मन में ऐसा विचार करके कि आप कन्या पूजन के निमित्त ये दान कर रहे हैं, तब भी आपका कन्या पूजन माना जाएगा। या फिर आपके घर के आसपास कोई भी कन्या है तो आप उसे वस्त्र दे सकते हैं या फिर खाने की कोई चीज़ें दे सकते हैं। मतलब अपनी इच्छा के अनुसार, अपनी क्षमता के अनुसार, अपने लेवल पर आप चाहें तो कन्या पूजन के निमित्त कुछ धन का दान कर सकते हैं। तो इस प्रकार से भी आपका नवरात्रि व्रत पूर्ण माना जाएगा। तो अष्टमी और नवमी के दिन विधि विधान से माँ की पूजा कर लीजिए और जिस प्रकार से प्रकट नवरात्रि में हलवा, पूड़ी और चने बनते हैं, उसी प्रकार से घर में बनाकर और माँ को भोग अर्पित कीजिए। फिर उसके बाद गाय के निमित्त भी आप हलवा, पूड़ी और चने दीजिए।
और हाँ, अगर आपके घर में कोई कन्या है तो आप उसका पूजन भी Maa Durga का स्वरूप मानकर कर सकते हैं। उसके बाद आप अपने व्रत का समापन कर सकते हैं। अच्छा, बहुत से भक्त हैं जो कि व्रत धारण कर रहे हैं, बहुत से भक्त हैं जो कि व्रत नहीं भी कर रहे हैं। तो अगर आप व्रत नहीं कर रहे हैं तब भी अष्टमी और नवमी की पूजा जरूर कीजिए। नवरात्रि की अष्टमी और नवमी मन वांछित फल देने वाली तिथि मानी गई है। तो अगर आप व्रत नहीं कर रहे हैं, पूजा नहीं कर रहे हैं, तब भी आप अष्टमी और नवमी के दिन विशेष रूप से Maa Durga की पूजा आराधना कीजिए। घर में जो आपके Maa Durga विराजित हैं, चाहे फोटो है या फिर विग्रह हैं, उनका अभिषेक कीजिए और उनको लाल वस्त्र धारण कराइए। फिर विधि विधान से लाल पुष्पों से उनका पूजन कीजिए, माँ को सिंदूर अर्पित कीजिए। अगर आपके पास सुहाग की सामग्री है तो सुहाग की सामग्री अर्पित कर सकते हैं। वस्त्र इत्यादि सभी चीज़ें जो आपके सामर्थ्य में हैं माँ को अर्पित कीजिए। सोलह श्रृंगार की सामग्री माँ को अर्पित करके और माँ से अपने अखंड सौभाग्य के लिए प्रार्थना कीजिए। फिर बाद में उस सामग्री का आप स्वयं प्रयोग कर सकते हैं माँ का आशीर्वाद मानकर। और हाँ, व्रत नहीं करते हैं तब भी आज घर में हलवा, पूड़ी, चने अवश्य बनाइए, नारियल जरूर घर में मंगाइए माँ को अर्पित करके और प्रसाद स्वरूप परिवार के सभी सदस्य उसे वितरित करके ग्रहण कर सकते हैं। इस प्रकार से नवरात्रि का समापन अच्छे तरीके से कीजिए, पूजा पाठ विधि विधान से कीजिए। अष्टमी और नवमी तिथि नवरात्रि की बहुत महत्वपूर्ण होती है, तो ये दिन बहुत विशेष है, पूजा जरूर कीजिए। अब जैसे कि बहुत से भक्त हैं जो कि व्रत करते हैं, तो व्रत का पारणा कब करें? देखिए, जिस प्रकार से आपके यहाँ प्रकट नवरात्रि में होता है कि अष्टमी के दिन कई लोगों के यहाँ कन्या पूजन करके और भोजन कर लिया जाता है, कई स्थान पर नवमी तिथि के दिन व्रत का पारण किया जाता है, कई स्थानों पर दशमी तिथि के दिन भी किया जाता है। तो आपके यहाँ जिस प्रकार की परंपरा है अष्टमी, नवमी या दशमी पूजा की, उसी प्रकार से आप इस नवरात्रि में भी अष्टमी को या फिर नवमी को या फिर दशमी को अपने घर के नियम के अनुसार पारण कर सकते हैं। वैसे अगर आप पूरे नवरात्रि का व्रत कर रहे हैं तो नवमी तिथि के दिन व्रत का पारणा करें, जो कि 27 जून को है। मतलब 27 जून को माँ की पूजा और आरती करने के बाद, हवन करने के बाद कन्या पूजन के निमित्त कुछ धन निकाल कर रख दीजिए या फिर दान कर दीजिए। उसके बाद स्वयं भी आप भोजन कर सकते हैं, व्रत का पारण कर सकते हैं। और हाँ, अगर आप पूरी नवरात्रि व्रत करते हैं और दशमी तिथि के दिन आपके यहाँ पारण किया जाता है तो ऐसे में 28 जून 2023 को यानी कि बुधवार के दिन सुबह स्नान इत्यादि से निवृत्त होकर माँ की पूजा आराधना करने के बाद, माँ को भोग अर्पित करने के बाद स्वयं भी आप व्रत का पारण कर सकते हैं। तो नियम बिल्कुल ये उसी प्रकार से होते हैं जैसे कि हम प्रकट नवरात्रि में करते हैं। बस ये नवरात्रि गुप्त होती है जिसमें हम अपनी पूजा, अपनी प्रार्थना, आराधना बिल्कुल गुप्त रखते हैं। माँ भगवती दुर्गा और हमारे बीच एक विशेष रूप से संबंध बनता है जिसे कि भक्त और भगवान का संबंध कहा जाता है। ये नवरात्रि इस कार्य के लिए विशेष मानी जाती है। तो अपनी साधना को गुप्त रखने के लिए इस नवरात्रि को Gupt Navratri कहा जाता है। बाकी के सभी नियम आप उसी प्रकार से पालन कर सकते हैं। और हाँ, अब जैसे कि कई भक्तों के प्रश्न आएंगे कि चौकी कब हटाएं, तो देखिए चौकी आप दशमी तिथि के दिन भी हटा सकते हैं और चाहे तो नवमी तिथि के दिन पूजा आराधना करने के बाद, मतलब अपना पारण करने के बाद चौकी हटा सकते हैं। और हाँ, अब बात करते हैं आज के गुप्त उपाय के बारे में। देखिए, शास्त्रों के अनुसार अष्टमी और नवमी के दिन Maa Durga के मंदिर में अगर नौ दीपक प्रज्वलित किए जाते हैं तो किसी भी प्रकार की कामना हो पूर्ण हो जाती है।
मतलब दीपक प्रज्वलित करते समय आप अपने मन में जो भी कामना करते हैं वो समस्त मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। तो आप अगर किसी मंदिर में जाकर, मतलब देवी मंदिर में जाकर ये उपाय करते हैं तब तो अत्यंत ही श्रेष्ठ होगा। लेकिन मान लीजिए कि आपके घर के आसपास कोई देवी मंदिर नहीं है, तो ऐसे में आप क्या करेंगे, तब ऐसे में आप अपने घर में भी ये उपाय कर सकते हैं। आपको क्या करना है, आपको लेने हैं नौ दिए। आप चाहें तो आटे के दीपक बना सकते हैं या फिर मिट्टी का भी दीपक ले सकते हैं। दीपक में शुद्ध घी या तिल तेल जो भी आपके पास है उसका प्रयोग कर सकते हैं। और इस दीपक में आपको नॉर्मल बाती का प्रयोग करना है, मतलब जो भी बाती आपके घर में उपलब्ध है, लंबी बाती या फिर गोल बाती, जो भी आपके पास उपलब्ध है वही बाती आप इसमें डाल दीजिए। और शाम के समय विधि विधान से जब आप माँ की पूजा आराधना कर लेते हैं तो उसके बाद माँ के सामने आपको ये दीपक प्रज्वलित करना है। अपने मन की कामना करते हुए एक एक दीपक आपको प्रज्वलित करना है और माँ से प्रार्थना करना है। वहीं बैठकर आप चाहें तो दुर्गा चालीसा का पाठ कर सकते हैं या फिर नवार्ण मंत्र का जप कर सकते हैं। नवार्ण मंत्र क्या होता है? ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे। इस मंत्र का आप चाहें तो जप कर सकते हैं या फिर दुर्गा चालीसा का एक बार पाठ कर लीजिए और माँ से अपनी मनोकामना को पूर्ण करने के लिए प्रार्थना कीजिए। माँ से प्रार्थना कीजिए कि आपसे जाने अनजाने कोई भी भूल चूक हुई हो आपसे या फिर आपके परिवार के किसी भी सदस्य से, तो उन्हें क्षमा करके आपके ऊपर कृपा करें और आपके जीवन को सुखमय बनाएं। और पूरे विश्वास से इस उपाय को कीजिए तो निश्चित ही आपको लाभ होता है। और हाँ, विधि विधान से माँ की पूजा जरूर कीजिए। आज आपको लाल पुष्प माँ को अवश्य अर्पित करने चाहिए, पान के पत्ते अर्पित करने चाहिए। भोग में अपनी इच्छा के अनुसार हलवा पूड़ी चने बनाकर अर्पित कर सकते हैं या फिर सफ़ेद मिठाई अर्पित कर सकते हैं या शक्कर भी अर्पित कर सकते हैं। फल कोई चाहे तो फल भी अर्पित कर सकते हैं। मतलब जो भी आपके पास उपलब्ध हो, सामर्थ्य के अनुसार माँ की विधि विधान से पूजा कर लीजिए। उसके बाद ये उपाय कीजिए, प्रार्थना कीजिए, मंत्रों का जप कीजिए अपनी इच्छा के अनुसार और उसके बाद माँ पर विश्वास रखिए कि आपने जो कहा है Maa Durga उसे अवश्य पूर्ण करेंगी। तो धैर्य बनाकर ये उपाय कीजिए। अब जैसे कि अगर आप घर में ये उपाय कर रहे हैं तब आप एक थाली में ये सारे दीपक रख सकते हैं और घी या तेल जो भी आपको भरना है भरकर रख दीजिए, प्रज्वलित कर दीजिए। बार बार इसमें घी या तेल नहीं डालना है, एक बार जितना आपने डाला है उतना ही डालना है। और उसके बाद जब दीपक ठंडा हो जाता है तब आप मंदिर पर से हटा सकते हैं, मतलब घर के मंदिर में प्रज्वलित करना है। और अगर आप घर के आसपास किसी देवी मंदिर में जाकर प्रज्वलित कर पाते हैं तब आपको मंदिर ज़रूर जाना चाहिए। देखिए, आज की तिथि इतनी महत्वपूर्ण है कि आपको किसी न किसी देवी मंदिर में जाकर माँ के दर्शन करके उनकी विधि विधान से पूजा मंदिर में करना चाहिए। नहीं है मंदिर तब आप ये उपाय घर में कर सकते हैं। और हाँ, इस उपाय को कोई भी कर सकता है, पुरुष भी कर सकते हैं, स्त्रियां भी कर सकती हैं, लड़कियां भी कर सकती हैं और लड़के भी कर सकते हैं। मतलब अगर आपकी कोई भी विशेष मनोकामना हो तो आप ये उपाय कर सकते हैं। और हाँ, अगर आपकी कोई विशेष मनोकामना नहीं भी है, मतलब मान लीजिए कि माँ ने आपको इतना कुछ दिया है कि अब आपको किसी भी चीज़ की विशेष कामना नहीं है, तब भी आपको ये उपाय ज़रूर करना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार अष्टमी और नवमी तिथि के दिन नौ दीपक जलाकर माँ की आराधना करने से Maa Durga प्रसन्न होती हैं और अपनी कृपा प्रदान करती हैं। और माँ की कृपा तो सभी को चाहिए। अगर आप गरीब हैं, आपकी कोई विशेष मनोकामना है तब भी आपको चाहिए, और अगर आप संपन्न हैं, आपके पास ईश्वर का दिया सब कुछ है, तब भी ईश्वर का धन्यवाद करने के लिए, देवी का धन्यवाद करने के लिए आपको ये उपाय ज़रूर करना चाहिए। तो माँ की कृपा प्राप्ति के लिए ये विशेष उपाय है, सबको करना चाहिए। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो से आपको लाभ अवश्य होगा। ये उपाय आप ज़रूर करेंगे इस नवरात्रि में, और हर नवरात्रि में आप ये उपाय अष्टमी और नवमी तिथि के दिन कर सकते हैं। अब जैसे कि आप चाहें तो अष्टमी के दिन भी कर सकते हैं या फिर नवमी के दिन भी कर सकते हैं, या आप चाहें तो दोनों दिन कर सकते हैं, कोई समस्या नहीं है। शाम के समय करना है, संध्या काल में। सुबह अगर आप करते हैं तो ब्रह्म मुहूर्त में करना पड़ेगा। तो दोस्तों ये है आज की वीडियो जिसमें अष्टमी और नवमी से संबंधित जो भी आपके प्रश्न थे उन सभी प्रश्नों को भी मैंने शामिल किया है और कुछ ज़रूरी चीज़ें भी शेयर की हैं। तो उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपके लिए अवश्य उपयोगी होगी। अच्छी लगी हो वीडियो तो लाइक ज़रूर कीजिए और हो सके तो शेयर भी कीजिए। मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।